हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने Moto G13 Android mobile phone में आप जो है Color Inversion Setting को आप Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये Color Inversion Setting जो है Enable होने के बाद ये Setting कैसे काम करती है आज की इस वीडियो में आपको डेटियल में जानकरी देने वाला हूं तो चलिए आप ये वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में Setting पेज को ओपन कर लीजे अपने मुवाइल फोन में Setting पेज में आपको नीचे आने या आपको ऑप्शन मिलेगा यह Accessibility, Accessibility पे सELECT करना है इसके अगले पेज में आपको अपको ऑप्शन मिलेगा यह Color Inversion ठीक है इस ऑप्शन के ठीक सामने जो बटन दे रखाना इस बटन को आपको tap करना है तो यह बटन आपका on हो जाएगा यानि कि आपके setting इस तरीके से इनेबल हो जाएगी अब इस setting इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको बता देता हूं देखिए पहला तो यह कि आपके mobile phone की जो background screen होती है यह आपकी white से black हो जाती है ठीक है और दूसरा यह कि आपके जितने भी आपके पूरे mobile system में जितने भी आपके colors है जितने भी आपके color हो रक्याओंगे color दिखाई देते हैं जहां कहीं भी उन color में black color mix हो जाता है मीडले आपके जितने भी आपके white color जहां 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 पर आपके होंगे आपका भी black color हो जाएगा, तो इस setting इनेबल करने के बाद इस setting कुछ इस तरीकी से काम करती है, आपके phone में ठीक है, अब मैं आपको color inversion setting को ढूंडने का एक short का तरीका बता देता हूं आपके mobile phone में, इसके लिए आपको अपने mobile phone का setting page open करना है, setting page में आपको सबसे उपर ये search setting का option select करना है, और यहाँ पर आपको search बार में type करना है color inversion, ठीक है, जो setting का name है, यहाँ पर आपको पूरा type करना है, तो आपको जो हैना नीचे की साइट ही color inversion का option show हो जाएगा, इससे आपको select करना है, ठीक है, इससे क् mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा, ठीक है, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है, इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में,